महराश नवनिर्माण सेना की धंकी के आगे अभिनेता फवाद भारत से पाकस्तान चले गए हैं पाकस्तानी कलाकारों को लेकर बढ़ते विरोध के बीच ये खबर आई है कि पाक अभिनेता फवाद खान ने चुपके से भारत छोड़ दिया है बताया जा रहा है कि फवाद अपने देश पाकिस्तान लौट गए हैं बतादे की बीते दिनों महराश नवनिर्माण सेना एम एन एस ने भारत में काम कर रहे पाकस्तानी एक्टर्स को धंकी दी थी कि अगर वो 25 सितंबर तक भारत नहीं छोड़ते हैं तो गंभीर पर नाम भुगतने होंगे हाल ही में जम्मो कश्मीर के उरी में सैन शिविर परातंगी हमले के बाद मन से नहीं धंकी दी थी अभिनेता फवाद खान ने गुब चुब तरीके से भारत छोड़ दिया है कई पाकस्तानी कलाकारों ने इस धंकी के बाद खुद के यहां असरक्षित होने की बात कही थी ऐसी आशंका जताई जा रही है कि फवाद हालात के छीख होने तक नहीं लोटेंगे सूतरों की माने तो MNS ने फवाद खान की अगली रिलीज होने वाली फिल्म एदल है मुश्किल रिलीज ना होने देने की बात कही थी इसके बाद फवाद ने देश शोड़ने का मन बनाया बता दे कि फवाद खान करन जोहर की फिल्म एदल है मुश्किल में एहम भूमी का में नजर आएंगे फवाद के पाकस्तान लोटने के बाद और भी पाकस्तानी कलाकारों की पाकवापसी हो सकती है एनमेट न्यूस की रिपोर्ट